Hello everyone, welcome back to Martina's activity. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे हो, मैं भी अच्छी हूँ। चलिए आज मैं कैसे बनाती हूँ पिंडी छोले अपने स्टाइल का वो शेयर करूँगी आप लोगों से। देखते रहिए, स्किप मत कीजिए वीडियो। यहाँ पे मैं काबुली चना भिगा के रखी थी कुछ देर, इसे अच्छा से वॉश कर ली। ये at least four to five hours आप अगर सोक कर दीजिए, ये बहुत अच्छा सा भीग जाता है। और यहाँ पे मैं एक वेसल पे एक थोड़ा चाय पत्ती देकर पानी को बॉईल की, वही चाय पत्ती वाला पानी मैं इसमें ऐड करूँगी कलर के लिए। ये बहुत अच्छा तरीका से ही कलर आ जाता है। अब इसमें मैं और कुछ नहीं डालूँगी, इसे अच्छा से प्रेशर कुक कर लूँगी। बहुत कोई का अलग अलग स्टाइल होता है, मैं ऐसे बनाती हूँ। अब एक कटोरी में एक मसाला बनाऊँगी। यहाँ पे मैं रेड चिली पाउडर दे रही हूँ वन टीस्पून, देन धनिया पाउडर टू टीस्पून, देन हल्दी दूँगी अ पिंच ऑफ हल्दी, हल्दी ज़्यादा नहीं लगेगी। और यहाँ पे छोले मसाले, आप कोई भी, मैं एवरेस्ट का ली हूँ, आप कोई भी छोले मसाले ले सकते हो। टू टीस्पून जैसा छोले मसाले ऐड करना है उसमें। अब ये सौंफ का पाउडर है, यहाँ पे मैं सौंफ powder one and half teaspoon add की। अब इसे अच्छा से मैं मिक्स करके रख रख रही हूँ। अच्छा से मिक्स कर दीजिएगा। और इसी स्टेज पे अगर आपके पास अमचूर पाउडर है तो ऐड कर दीजिएगा। मेरे पास नहीं था तो मैं स्किप कर दिया अमचूर पाउडर। मैं खाते वक्त लेमन स्क्वीज़ कर लूँगी। यहाँ पे दो बड़े साइज़ का अनियन है, मैं पेस्ट करके रखी हूँ। यहाँ पे दो बड़े साइज़ का टमाटो मैं पेस्ट करके रखी हूँ, ये मतलब प्योरे करके रखी हूँ। जब तक वहाँ पे चना बॉईल हो रहा है, मैं यहाँ पे पूरा मसाला देखिए रेडी करके रख दी। यस, अब यहाँ पे मेरा हो चुका है बहुत सारा, आ, सीटी लग चुकी है <laughs> कुकर पे, मैं देख रही हूँ। यहाँ पे अब ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट कुक हो चुका है, सेवेंटी टू एट्टी परसेंट मुझे ऐसा ही चाहिए। देखिए और भी कुक होना, थोड़ा और कुक होना है इसे, बट इसे अभी मैं पूरा कुक नहीं करूँगी। इसका बाद का प्रोसीजर देखिए मैं क्या करती करती हूँ। अब यहाँ पे मैं एक कढ़ाई ले ली, यहाँ पे ऑलमोस्ट हाफ कप जैसा ऑयल, यहाँ पे ऑयल बहुत ज़्यादा लगता है, half cup in the sense four to five tablespoon of oil. ये थोड़ा अच्छा ऑयल चाहिए इस पर। यहाँ पे मैं गरम मसाला ऐड की थोड़ा सा, दो इलायची, दो लौंग, लिटिल बिट ऑफ दालचीनी, पिंच ऑफ हींग। अब वो अनियन पेस्ट मैं ऐड कर दी, जो अनियन पेस्ट मैं करके रखी थी। ये रॉ अनियन है, इसे बॉईल करके पेस्ट नहीं करना है, बस रॉ तरीका से पेस्ट करना है। और इसे अब अच्छा से कुछ देर फ्राई करना है। ये फ्राई करने में थोड़ा वक्त लगता है, तो इसे अच्छा से फ्राई करना है कुछ देर। अब इसमें मैं एक टेबल सॉरी एक टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट मैं ऐड कर दी। अब इसी के साथ इसे कुछ देर फ्राई करेंगे। इसे आ, अगर आपका मीन्स मसाला अगर नीचे लग रहा है तो आप इसे मीडियम थोड़ा थोड़ा लो कर सकते हो फ्लेम। तो इसे अच्छा से ये जब तक एक रॉ स्मेल नहीं चले जाता है इसे फ्राई करेंगे, बहुत अच्छे से फ्राई करेंगे इसे।
देखिए, इसे बहुत कुछ वक्त लगता है मुझे तो ऑलमोस्ट टेन फिफ्टीन मिनट्स लग गई थी इसे फ्राई करने में, क्यों मैं थोड़ा मीडियम फ्लेम में फ्राई कर रही थी तो इसीलिए मुझे वक्त लगा। वरना एक अनियन का स्मेल बहुत गंदा लगता है कोई भी सब्ज़ी में। तो यही मेन मेहनत है, इसके बाद ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी टमेटो प्यूरी। देखिए, आप पैकेट टमेटो प्यूरी भी यूज़ कर सकते हो। तो वो अगर यूज़ करोगे, करना, करोगे आप लोग तो हाफ़ कप ऐड कर ले, करना उसमें। तो ये भी अब कुछ देर कुक करना है। ये कुक करते हुए मैं यहाँ पे सॉल्ट दे दे रही हूँ। सॉल्ट देने के बाद मैं वो जो ड्राई स्पाइसेस ऐड की थी वो दे दे रही हूँ। अगर आपके पास मैं फिर से बोल रही हूँ, अगर अमचूर पाउडर या अनारदाना पाउडर है, आप इसी ड्राई स्पाइसेस के साथ मिक्स करके ऐड कर सकते हो। मेरे पास नहीं था तो मैं खाते वक्त, प्लेटिंग करते वक्त तो मैं लेमन थोड़ा सा स्क्वीज़ कर ली थी चने में, वो भी अच्छा ही लगता है टेस्ट में, कुछ ख़राब नहीं लगता है। तो ये पिंडी छोले अमृतसर का बहुत फेमस चना है, ये बहुत स्वादिष्ट बनता है। अब मैं इसमें वो चना बॉईल जो 70 to 80 percent cooked boil चना मैं ऐड कर दी। देखिए मेरे चना के कैसे ब्लैकिश हो गया ना, मैं यही कलर लाना चाह रही थी। तो अब अच्छा से इसे मिक्स करना है। अब देखिए हर कोई खाना बनाना जानता है, कुकिंग जानता है, बट सबका स्टाइल अलग होता है। तो मेरा स्टाइल बहुत, मेरा स्टाइल भी डिफरेंट है सबसे। तो देखिए अब मैं फिर से इसे प्रेशर कुक करूँगी। थोड़ा सा बचा हुआ वो चाय वाला पानी था, मैं वो ऐड कर दी इसमें, करके फिर से इसे प्रेशर कुक करूँगी। ये मेरा स्टाइल है, मीन्स सबका मेथड अलग अलग रहता है। सब कोई एक ही बार बॉईल कर लेते हैं, बहुत कोई मसाले के संग बॉईल करते मैं ऐसे बनाती हूँ। देखिए मेरा चना बन के एकदम रेडी हो गया। देखिए बहुत अच्छा लग रहा है ना, बट ये अभी तैयार नहीं हुआ, इसमें और एक स्टेप बाकी है। तो देखिए ये अब बहुत अच्छे से गल चुका है, बहुत सॉफ्ट हो गया। और ये चना अगर आपका सॉफ्ट ना हो तो खाने में उतना टेस्ट नहीं लगेगा। तो चलिए इसे मैं कढ़ाई में निकाल दूँ। देखिए इसे मैं कढ़ाई में निकाल चुकी हूँ। अब इसे अच्छा से बॉईल करना है। इसका वाटर जो एक्स्ट्रा वाटर है थोड़ा ड्राई होने तक इसे अच्छा से कुक करना है। और अगर आप चाहो तो इसी स्टेज पे थोड़ा पानी ऐड कर सकते हो। मेरे पास वो चाय वाला पानी था, मैं उसी को ऐड कर दी। ये क्योंकि मैं कुछ देर इसे बॉईल करूँगी। और इसी स्टेज पे आप चाहो तो कुछ चना को मैश कर देना, तो ये फ्लेवर इन्हांस करता है। ये बहुत अच्छा मशी एक टेक्सचर आता है। तो मैं इसे ढक के कुछ देर अभी इसे अच्छे से कुक करूँगी। करने के बाद देखिए ये काफ़ी पानी मेरा ड्राई हो चुका है। अब पूरा भी पानी मैं ड्राई नहीं करूँगी क्यों ये थोड़ा सेमी ग्रेवी रहता है ये। देखिए अब मैं इसमें थोड़ा सा at last little bit of rock salt add की, काला नमक।
बहुत अच्छा लगता है काला काला नमक का एक फ्लेवर। देखिए, ये ऑलमोस्ट डन हो चुका है। इसे अब कुछ देर अगर ढक के रख देंगे ना तो ये ग्रेवी दिख रही है, पर ये ग्रेवी ड्राई हो जाएगी। तो आप लोग भी इसी कंसिस्टेंसी में इसे कुक कीजिएगा, क्यों ज़्यादा अगर ड्राई हो जाने से ना तो फिर बहुत सूखा हो जाता है। आप जब सर्व कीजिएगा तो उस वक्त ग्रेवी नहीं रहेगी। देखिए, मेरा पिंडी छोला बन के तैयार है। अब ये जो लास्ट जो एक करना है सिस्टम, वही सिस्टमेटिकली मैं वो करूँगी अभी। देखिए, मैं एक कटोरी में थोड़ा सा अदरक और ग्रीन चिली स्लिट करके ले ली। अब इसी का तड़का ऑयल पे थोड़ा फ्राई करके अब इसे डाल देना है। कुछ देर ढक के रखते हैं, उसके बाद सर्व करेंगे। आप लोग इसे नान, कुलचा, पूरी किसी के साथ भी खा सकते हो। ये बहुत ही यमी लगती है। आप Pindi chole is ready to serve now. Do try the recipe, बताना कैसा लगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक, कमेंट, शेयर कर देना। फिर मिलती हूँ एक नए दिन एक नए वीडियो के संग। तब तक आप लोग भी सावधानी से रहो, एंजॉय करो। Take care, tata.